हाँ जी भाइयों, Khiladi Bhaiya चैनल की कमाल की न्यू फ्रेश वीडियो में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करेंगे World Cup 2023 के मैच नंबर 18 के dream eleven prediction के बारे में, जो कि Australia vs Pakistan की टीम के बीच 20 अक्टूबर को दोपहर दो बजे एम चिन्नास्वामी स्टेडियम बेंगलुरु में खेला जाएगा। गाइज, इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे इस मैच से जुड़ी जो भी इन्फॉर्मेशन है, like pitch report, playing 11, plus में मैंने आपको एक फ्री गिव भी रखा है जिसमें आप टेन के रुपीज़ विन कर सकते हो। फ्री गिव क्या है, मैं आपसे एक दो आसान से सवाल पूछूंगा, अगर आप उन सवालों के जवाब सही देते हो तो आप पूरे के पूरे टेन के रुपीज़ विन कर सकते हो। गाइस, जिनका बजट अच्छा नहीं है ना, वो इस गिव अवे में ज़रूर से पार्टिसिपेट करना। बाकी ग्रांड लीग के की प्लेयर, सीबीसी की बेस्ट चॉइस और फाइनल अपनी GL team and small league team के बारे में आप लोगों से डिस्कस करेंगे। तो गाइस, वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। वीडियो को एंड तक देखते रहना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे, पिछले कुछ मैचेस में हमने back to back clean sweep कराया आप लोगों का। आप हमारे Telegram चैनल पे जा करके देख सकते हो, क्योंकि फाइनल टीम फाइनल prediction आपको हमारे Telegram चैनल पे ही मिलते हैं। क्योंकि अभी भाई टॉस नहीं हुआ है तो टॉस से पहले मैं आपको उतना prediction नहीं दे पाऊँगा, लेकिन आफ्टर टॉस जो भी आपको prediction दी जाती है वो हमारे Telegram चैनल पे दी जाती हैं। तो Telegram चैनल को जरूर से ज्वाइन कर लेना, जिसका लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर comment सेक्शन में मिल जाएगा। बाकी गाइस, फ्री के अभी आपको मैं क्वेश्चन पूछूंगा तो वीडियो को एंड तक देखते रहना, वीडियो के बीच में कहीं भी पूछ सकता हूँ। बात करें यहाँ पे पिच रिपोर्ट के बारे में, तो पिच रिपोर्ट में आप देख सकते हो तेईस मैचेस खेले गए इस पिच पे ओडीआई के, जिसमें से बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम दस बार और बैटिंग सेकंड करने वाली टीम बारह बार जीती है। अगर हम बात करें स्कोरिंग पैटर्न के बारे में तो 200 के अंडर स्कोर दो बार बना है, 200 से दो सौ उनचास के बीच नौ बार बना है, 250 से 299 के बीच चार बार बना है, 300 से ऊपर जो आपका स्कोर गया है वो चार बार गया है। तो आपके लिए बता दूं कि ये एक बैटिंग सरफेस है, क्योंकि आप देख सकते हो एवरेज स्कोर जो यहाँ पे है वो दो सौ छियासठ का है। भाइयों, आपको ये चीज़ तो पता चल गई कि यहाँ पे जो बैटिंग सरफेस है काफ़ी अच्छा है, लेकिन आपको कौन-कौन से बैट्समैन लेने हैं या फिर यहाँ पे बॉलिंग कौन से बॉलर ज़्यादा अच्छी कराते हैं, पेसर्स को लेना है या फिर स्पिनर्स को लेना है, वो मैं आपको आगे चल के बताने वाला हूँ। देखो, लास्ट के तीन मैचेस को मैंने रीड किया तो बयालीस विकेट गिरे हैं टोटल। पेसर्स को मिले हैं अट्ठाईस, स्पिनर्स को मिले हैं चौदह विकेट। तो पेसर्स यहाँ पे ज़्यादा विकेट लेते हैं। देखो, मैं आपके लिए बता दूँ, जो टीम यहाँ पे फर्स्ट बॉलिंग कराए उसके आप स्पिनर्स लेना, अदरवाइज सेकंड इनिंग में जो टीम बॉलिंग करे उसकी स्पिनर्स मत लेना, क्योंकि यहाँ पे ड्यू आती है, ड्यू के चलते बॉल ग्रिप करना थोड़ा सा मुश्किल रहता है, तो स्पिनर्स काम नहीं आएंगे। फर्स्ट इनिंग में यहाँ पे स्पिनर्स और सेकंड इनिंग में आपके पेसर्स अच्छी बॉलिंग कराते हैं। आपको किसे लेना है किसे ड्रॉप करना है वो मैं आपको आगे चल के बताने वाला हूँ। दोनों ही टीमों की पॉसिबल जो प्लेइंग इलेवन रहने वाली है उसमें David Warner, Mitchell Marsh, Steven Smith, Marnus Labuschagne, Glenn Maxwell, Josh Inglis, Marcus Stoinis, Pat Cummins, Mitch Starc, Adam Zampa, Josh Hazlewood. Guys, इस टीम के जो बॉलिंग ऑप्शन है वो आपके Mitchell Starc, Adam Zampa, Josh Hazlewood, Pat Cummins, Marcus Stoinis, Glenn Maxwell.
सिक्स बॉलिंग ऑप्शन है। अब इनमें से जो दस दस ओवर बॉलिंग कराएंगे वो कौन से हो सकते हैं? देखो Mitch Starc, Adam Zampa, Josh Hazlewood और पैट कमिंस के ओवर कट सकते हैं। मुझे ऐसा लगता है जो स्टोनिस और आपके ग्लेन मैक्सवेल कराते हुए नजर आएंगे। ठीक है गाइज, एडम जैम्पा के अगर ओवर कटे वो भी ग्लेन मैक्सवेल के खाते में जाएंगे। अगर पैट कमिंस के ओवर कटे तो वो आपके मार्क स्टोनिस या फिर ग्लेन मैक्सवेल करते हुए नजर आएंगे। अगर मैं बात करूं ऑस्ट्रेलिया की टीम से इंपॉर्टेंट प्लेयर के बारे में, तो कल के मैच में डेविड वार्नर और स्टीवन स्मिथ मैक्सिमम फिफ्टी मारने वाले हैं दोनों ही बैट्समैन। आपके लिए बता दूं तो दोनों ही बैट्समैन को आपको अपनी टीम में ट्राई करके ज़रूर से चलना है। बाकी जो तीसरा प्लेयर होगा वो होगा ग्लेन मैक्सवेल। आरसीबी में बेंगलुरु के लिए खेलता है तो ये इसका होम ग्राउंड है। आईपीएल में काफ़ी बवाल मचाया था इसने और इस मैच में भी कुछ कमाल धमाल परफॉर्मेंस करने वाला है। तो आप मैक्सवेल को अपनी टीम में ज़रूर से ट्राई करना, इवन आप कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हो। बाकी बॉलिंग सेक्शन से मिचेल स्टार्क और जॉश हेजलवुड ये इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, दोनों मिलकर चार प्लस विकेट निकाल सकते हैं। तो गाइज़ इस टीम से मैंने आपको पांच प्लेयर बता दिए। इन पांच प्लेयर पे आप लोग अपनी नज़र बनाए रखना। David Warner, Steven Smith, Glenn Maxwell और आपके Mitch Starc, Josh Hazlewood. Top five मेरी ये चॉइस रहने वाली हैं। अगर मैं बात करूँ यहाँ से पाकिस्तान की टीम की तरफ से, तो अब्दुल्ला शफीक और आपके इमाम उल हक ओपनिंग करेंगे। बाबर आजम पे तीन तीन पे आएंगे मोहम्मद रिजवान, सऊद शकील, इफ्तिखार अहमद, मोहम्मद नवाज़, शादाब खान, हरीश रऊफ, शाहीन शाह अफरीदी, हसन अली। अगर मैं बात करूं इनके बॉलर्स के बारे में तो इनके पास काफ़ी बॉलिंग ऑप्शन है। इफ्तिखार अहमद, नवाज़, शादाब, हरीश रऊफ, शाहीन शाह अफरीदी, हसन अली, इनके पास भी सिक्स बॉलिंग ऑप्शन है। लेकिन जो इनके प्रमुख गेंदबाज हैं वो हरीश रऊफ, शाहीन शाह अफरीदी, हसन अली, शादाब नवाज़। अगर शादाब नवाज़ किसी एक का दिन अच्छा नहीं रहा तो सीधा जाएंगे इफ्तिखार अहमद के साथ में। ठीक है गाइज़, बात कर लेते हैं यहाँ से इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर के बारे में। तो कल के मैच में इमाम उल हक, मोहम्मद रिजवान तंगड़ी परफॉर्मेंस करने वाले हैं, कम से कम एट्टी प्लस स्कोर मान के चलिए दोनों का। बाकी गाइज बॉलिंग सेक्शन से मोहम्मद नवाज, जिसका परसेंटेज सिलेक्शन आप देख सकते हो सिर्फ पंद्रह परसेंट है। ये कल के मैच में कमाल धमाल मचा सकता है। इसे आप जीएल में कैप्टन ट्राई जरूर से करना मोहम्मद नवाज़ को, बॉलिंग बैटिंग दोनों से परफॉर्मेंस कर सकता है। बाकी शाहीन शाह अफरीदी, नवाज़, मोहम्मद रिजवान, इमाम उल हक। बाबर आजम को आप स्मॉल लीग में तो ड्रॉप मत करना, लेकिन जीएल में आप ड्रॉप करके चल सकते हो। बाबर आजम को ड्रॉप करके जीएल में आप सीधा जा सकते हो इफ्तिखार अहमद के साथ में जीएल में। ठीक है गाइस, तो ये हमारी पांच पिक्स रहने वाली हैं पाकिस्तान की टीम की तरफ से। तो फाइनली ये हमारी prediction थी आज की। अब हम बात करेंगे आप लोगों से अपनी फ्री गिव अवे क्वेश्चन के बारे में, जो कि आप लोगों को इंतज़ार रहता है। उसके बाद हम बात करेंगे आपसे अपनी dream11 team के बारे में। तो फ्री गिव अवे जो क्वेश्चन है वो ये है कि स्मिथ इस मैच में कितने रन बनाएगा और सबसे ज़्यादा विकेट कौन लेगा। गाइज ये दो आसान से सवाल हैं, इनका आपको आंसर करना है और बिल्कुल भी फ्री है। comment सेक्शन में आंसर करना, आपको पूरे के पूरे टेन के रुपीज़ ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे। जिस तरीके से मैंने पिछले कुछ मैचेस में आप लोगों को किए हैं, आप लोग जा कर के देख सकते हो हमारे Telegram चैनल पे। तो फाइनली हम बात कर लेते हैं आप लोगों से अपनी dream11 team के बारे में। लाइक स्मॉल लीग की टीम क्या रहने वाली है, ग्रांड लीग की टीम क्या रहने वाली है।
तो भाई वो स्मॉल लीग की टीम के बारे में अगर मैं आपसे बात करूँ तो सबसे पहले देखो यहाँ से मोहम्मद रिजवान और जॉस इंग्लिस, दो चॉइसेस हैं आपके पास, जिसमें से जॉस इंग्लिस को आप तभी रखना जब ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करे, ठीक है गाइज, अदरवाइज इनको आप मत रखना। मोहम्मद रिजवान काफ़ी सेफ चॉइस हैं और इस मैच में रन स्कोर करने के भी दावेदार हैं, तो मोहम्मद रिजवान मेरी टीम का हिस्सा होंगे। भाई मैं बात करूं आपसे बैटिंग सेक्शन से तो डेविड वार्नर और स्टीवन स्मिथ, मैंने आपको बताया था पचास प्लस पचास प्लस ये स्कोर आने वाला है दोनों ही बैट्समैन का। हालांकि ये मेरी prediction है और बाई चांस एज लगा कुछ भी हो सकता है, रन आउट हो गए तो, लेकिन चांसेस हाई हैं इन दोनों के परफॉर्मेंस करने के, ठीक है गाइस। इमाम उल हक जो कि बीस परसेंट सिलेक्शन है, ये भी कल के मैच में परफॉर्मेंस करने वाला है, कम से कम चालीस पचास रन बनाने वाला है। आ जाते हैं ऑलराउंडर सेक्शन से, तो ग्लेन मैक्सवेल 93% सिलेक्शन है, हालांकि इंपॉर्टेंट भी रहने वाला है। गाइस कभी भी मैं क्या करता हूँ, अपनी टीम में परसेंटेज सिलेक्शन पे प्लेयर नहीं लेता हूँ, जिस प्लेयर में पोटेंशियल है, जिस प्लेयर आज की मैच में परफॉर्मेंस कर सकता है, रीजन वाइज प्लेयर लेता हूँ, तभी मैं ग्रैंड लीग विन करता हूँ, ऐसे ही ग्रैंड लीग विन नहीं करता। मोहम्मद नवाज़, आप इसे जीएल में कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं, स्मॉल लीग में मत करना क्योंकि काफ़ी रिस्की रहेगा। बॉलिंग सेक्शन से Mitchell Starc, Shaheen Shah Afridi, Josh Hazlewood, ये हमारी टीम में तीन प्लेयर तो फिक्स रहने वाले हैं। बाकी गाइस देखो ऑलराउंडर सेक्शन से आप एक चीज़ और कर सकते हो, आप ऑलराउंडर सेक्शन में इफ्तिखार अहमद को ले सकते हो। मैं यहाँ से देखो बाबर आजम को स्मॉल लीग में ड्रॉप नहीं कर रहा क्योंकि बाबर आजम काफ़ी रिस्की हो जाएंगे, तो बाबर आजम को मैंने यहाँ से ले लिया और बाकी मिचेल मार्श को मैंने यहाँ से ले लिया, ठीक है गाइज। ये हमारी स्मॉल लीग की टीम रहने वाली है, जिसमें अगर मैं बात करूँ कैप्टन वाइस कैप्टन की, तो सबसे अच्छी चॉइस है ग्लेन मैक्सवेल। कल के मैच में आप ग्लेन मैक्सवेल के साथ कैप्टन के लिए जा सकते हो, वाइस कैप्टन आप स्टीवन स्मिथ के साथ जा सकते हो। तो भाई ये हमारी स्मॉल लीग की टीम रहने वाली है, इसमें ग्लेन मैक्सवेल कैप्टन और वाइस कैप्टन स्टीवन स्मिथ है। बाकी अगर मैं बात करूँ आपसे ग्रैंड लीग टीम के बारे में, तो ग्रैंड लीग में आप क्या कर सकते हो, ग्रैंड लीग में आप यहाँ से बाबर आजम को ड्रॉप करके जा सकते हो इफ्तिखार अहमद के साथ में, और मिचेल मार्श को ड्रॉप करके आप एडम ज़ैम्पा ले सकते हो, जिसमें कैप्टन आप बना सकते हो। आप अगर आप हाईली रिस्की प्लेयर हो ना, तो आप मोहम्मद नवाज़ को कैप्टन, स्टीवन स्मिथ को आप वाइस कैप्टन कर सकते हो। जी हाँ गाइस, काफ़ी अच्छी चॉइस रहने वाली है ग्रैंड लीग में। देखो ग्रैंड लीग आपको बता दूँ रिस्क से ही जीती जाती हैं, ऐसा नहीं है विदाउट एनी रिस्क जीती जाती हूँ। गाइज़ ये तो एक डेमो टीम है क्योंकि अभी टॉस नहीं हुआ है, मुझे नहीं पता है क्या प्लेइंग इलेवन है क्या वो है, तो बस मैं आपको बना के बता रहा हूँ। बाकी जो भी फाइनल टीम होगी ना हमारी, वो आपको कहाँ मिलेगी, हमारे Telegram चैनल पे। तो Telegram चैनल का लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर comment सेक्शन में मिल जाएगा, आप लोग जा करके ज्वाइन कर लेना। बस भाइयों यही थी आज की वीडियो, मैं मिलता हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।